आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के सीम अर्विंद केजरिवाल 36 गड़ को 10 गैरंटी दे कर गए उन्होंने नौ घोश्राओं के बारे में बताया जबकि उन्होंने कहा कि आदिवासी और किसान के लिए 10 वी गैरंटी दी जाएगी जिसकी पूरी गोशना मैं 36 गड़ में अगली सभा में करूँगा आएए आपको सुनाते हैं केजरिवाल के भाषन की बड़ी पातें गरत तो नहीं बोल रहा मेरको भी बगल में बैठे 22 बता रहे थे कि गाओं के अंदर तो 5-6 घंटे से ज्यादा बिजली नहीं आती शेरों में भी लंबे लंबे पावर कट लगते हैं लगते हैं की नहीं लगते 24 घंटे बिजली चाहिए की नहीं चाहिए दिल्ली में भी पहले 7-7-8-8 घंटे के पावर कट लगते थे हमारी सरकार 2015 में बनी थी 2014 याद है मेरको दिल्ली में 2014 की गर्मियों में 7-7-8-8 घंटे बिजली नहीं आती दिल्ली में अब 24 घंटे बिजली आती है पंजाब में सरकार बने देड़ साल हुआ है देड़ साल पहले यहाँ पे पंजाब के कई लोग दिख रहे हैं आप फोन करके पूछ लेना नेट पे देख लेना पंजाब में लंबे लंबे पावर कट लगते थे देड़ साल पहले तक हमारी सरकार बनने के पहले केवर देर साल के अंदर पंजाब में ऐसी विवस्था करते ली अब 24 गंटे बिजली आती है पंजाब के अंदर 36 गड़ के अंदर भी 24 गंटे बिजली आया करेगी बिजली की कमी नहीं है नियत की कमी है इनकी नियत खराब है इन सारे पार्टी वालों की इनकी नियत खराब है 24 घंटे बिजली मिला करेगी तो बिजली में पहली बात 24 घंटे बिजली मिलेगी दूसरा फ्री बिजली मिलेगी ये magic है 24 घंटे बिजली फ्री बिजली ये दुनिया में किसी को magic नहीं आता ये जादू है ये केवल मेर को आता है ये उपर वाले से वर्दान मिला है मेर को केवल केजरी वाल को आता है 24 घंटे बिजली, फ्री बिजली अमरीका में भी नहीं आती, इंगलेंड में भी नहीं आती टोकियो में भी नहीं आती फ्रांस में भी कहीं नहीं आती केवल दिल्ली में आती है और अब पंजाब में भी फ्री बिजली मिलने लग गए लोगों को तो 300 यूनिट बिजली हर महीने 300 यूनिट तक बिजली फ्री मिला करेगे होना चाहिए नहीं होना चाहिए अभी मान साथ ने बड़ी मार्मिक कहानी सुनाई कि कैसे एक दूद बेचने वाले भाई ने बताया कि जब वो दूसर दूद बेचा करता था पहले ढ़ाई ढ़ाई महीने के बाद पेमेंट मिलती थी और जब से बिजली के बिजली फ्री हो गई हर महीने उसको पेमेंट मिलने लग गई क्योंकि लोगों के पैसे बचने लग गए आज इतनी महंगाई हो गई इतनी महंगाई हो गई आम आदमी का घर चलाना मश्किल हो रहा है इन निताओं को क्या पता इन्होंने तो पता नहीं कितने करोडो अरब रुपे कमा रखे हैं साथ साथ पुष्टों के लिए आम आदमी से पूछो ना उसका घर नहीं चल रहा जब हम कहते हैं बिजली फ्री करेंगे ये कहते हैं फ्री की रेवडी बाट रहा है अरे जनता से पूछो ये फ्री की बिल भेज देते हैं किसी का 40,000 का बिल भेज देते हैं गलत तो नहीं कह रहा फिर चक्कर काटते रहो इनके 40,000 का बिल भेज देते हैं बिजली दफ्तर के चक्कर काटो बाबू कहता है 5,000 रुपे दे तो तेरा 40,000 का बिल कम कर दूँगा ऐसे कहते हैं ना दंदा बना रखा इनोंने तो मान लो हमारी सरकार आ गई और हमने कह दिया बिजली 300 इनिट फ्री लेकिन आपका तो पुराना 40,000 का बिल है उसको क्या करोगे जब तक वो 40,000 नहीं बरोगे वो आपको फ्री देंगे नहीं तो दिली में भी हमने करा पंजाब में भी करा 36 गड़ में भी करेंगे नवंबर तक के जितने पुराने बकाया बिल है सारे माफ पंजाब में करा था चुनाव के पहले तक के दिसमबर तक फरवरी में चुना हुए थे फरवरी में पंजाब में जैसे पंजाब में फरवरी में चुना हुए थे तो दिसमबर तक के पूरे पंजाब के लोगों के जितने बकाया बिल थे दिसंबर तक के सारे माफ कर दिये एक बार में हमने उससे क्या फाइदा हुआ लोगों को अब चक्कर काटने की जुरूरत नहीं है सारे पुराने बिल माफ हो गए कई ऐसे लोग थे जिनके गलत बिल आए वे थे 40-40-50-50-40-1000 रुपे के गलत बिल थे फिर वो आके बिजली का कनेक्शन काट जाते है फिर उस आदमी को डंडी डाल के बिजली का कनेक्शन लेना पड़ता है फिर उस पे चोरी का के सब खतम हो गया लोगों ने एक नंबर में कनेक्शन ले लिए सब के पुराने बिल माफ हो गए नए बिल आने बंद हो गए जनता में खुशाली खुशाली हो गई तो पहली गारंटी बिजली की गारंटी मंजूर है दूसरी गारंटी शिक्षा की गारंटी आपके बच्चों की जिम्मेदारी ले रहा हूं मैं कोई पार्टी नहीं लेगी, किसी में दम नहीं है, कोई करना नहीं चाहती, आपके बच्चों की गारंटी ले रहा हूँ, ये लोग आपके बच्चों को जान बूझ के अनपढ रखना चाहते हैं, बेरोजगार रखना चाहते हैं, आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा दे जितने सरकारी स्कूल हैं आज मैं देख रहा था आने के पहले 36 गड़ की रिपोर्ट पढ़ रहा था मैं बुरा हाल है सरकारी स्कूलों का कई स्कूल तो बंद कर दिये इन्होंने कई स्कूल हैं जिसमें 10-10 क्लास हैं और एक टीचर है कई टीचर हैं जो बिचारों को तंखा नहीं मिली कई कई महिनों तक कई टीचर हैं जो कच्चे हैं वो उनको तंखा नहीं मिलती हैं उनकी नौकरी का कुछ अधा पता नहीं है टीचर हैं उनसे टीचिंग के अलावा सारे काम कराते हैं टीचिंग नहीं कराते बस तो दोस्तों दिल्ली के अंदर दिल्ली के इंटरनेट पे जाके देख ले ना, जितने दिल्ली में रिष्टेदार एंसे पूछ लेना फोन करके दिल्ली के सारे सरकारी स्कूलों को चमका दिया, हम लोग उने शांदार बना दिया आजादी के बाद से आज तक 75 साल में पहली अकेली सरकार आई है जिसने शिक्षा के उपर इतना जोर दिया है आज मेरे दिल्ली के स्कूलों के नतीजे सरकारी स्कूलों के नतीजे दिल्ली में प्राइवेट स्कूलों से जादा अच्छे आ रहे हैं और बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल जिसमें एडमिशन लेना मुश्किल है लंबी लंबी लाइने लगी होती है प्राइवेट स्कूलों की चार लाख बच्चों ने प्राइवेट स्कूल से नाम कटा के दिल्ली में सरकारी स्कूल में भरती हो गया है इतने शानदार सर सब बैठके पढ़ते हैं तो आपके सारे सरकारी स्कूल शांदार बना देंगे आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा देने की जिम्मेदारी मेरी और जितने प्राइबेट स्कूल हैं इन्होंने लूट मचा रखी हैं मचा रखी हैं कि नहीं मचा रखी गुंडा गर्दी 10 साल से स्कोलों को फीस नी बढ़ाने दिया मोग वान जो गुंडा गर्दी मचा रखिए उसको प्राइवेट स्कुलों वाली गुंडा गर्दी को बंद करेंगे जितने टीचर हैं कच्छे टीचर हैं उन सारे कच्छे um को पक्का करेंगे अभी अभी पंजाब में 12,000 कच्चे टीचरों को पक्का कराया भगवनतमान साब में और टीचरों से केबल टीचिंग का काम करवाया जाएगा शिक्षा का काम कराया जाएगा दूसरे उलट सुलट काम जितने हैं वो काम बिलकुल नहीं कराया जाएगे तीसरी गारंटी स्वास्थ की गारंटी आज अगर घर में कोई बिमार हो जाए छोटी मोटी भी बिमारी हो जाए पाँचार पाँच अजार उपे तो कहीं नहीं गए डॉक्टर के आँ और अगर भगवान न करे किसी के घर में कोई बड़ी बिमारी हो जाए प्राइवेट अस्पिताल में चले जाओ सारी जमीन बिक जाती है सारे गहने बिक जाती है सब कुछ बिक जाता है और सरकारी अस्पितालों के अंदर बुरा हाल है ना मशीने काम करती ना डॉक्टर मिलते ना दुवाईयां मिलती, ना टेस्ट मिलते बस डॉक्टर कुछ लिख देता, कहता है बाहर से करा लो, है कि नहीं है? कुछ नहीं होता पहले दिल्ली में में भी ऐसी होता था पहले पंज़ाब में भी ऐसी होता था सारे सरकारी असपितलों का बुरा हाल था आज दिल्ली के किसी भी सरकारी एस्पताल में जा के देख लो सारे एर कंडिशन्ड सरकारी एस्पताल बना दिये शामदार सरकारी एस्पताल बना दिये और पूरा इलाज मुफ्त कर दिया गरीबों का भी अमीरों का भी हम यह नहीं देखते कि BPL card है, ये card कुछ नहीं आप इनसान हो जाए दिल्ली के रहने वाले हो जाए डिल्ली अगर आप जाओगे ईलाज कराने के लिए दिल्ली में किसी भीज हपिताल में चले जाना आप से यह नहीं पूछेंगे कि आप दिल्ली के रहने वाले हो कि 36 गड़ के किसी भी अस्पिताल में चले जाओ आपका सारा इलाज मुफ्त होगा आपको दस रुपए की क्रोसिन की टेबलेट भी मुफ्त मिलेगी टेस्ट भी मुफ्त होंगे आपका अगर 20 लाख रुपए का ऑपरेशन भी है ट्रांस्प्लन्टेशन भी है वो भी पूरा का पूरा मुफ्त होगा दिल्ली के अंदर 36 गड़ में होना चाहिए की नहीं होना चाहिए फिर हमने गली-गली मोहले में हमने मोहला क्लिनिक खोल दिये कि अगर बड़ी बिमारी हो तो आप अस्पताल जाओ छोटी मुटी बिमारी खांसी चुखाम के लिए बड़े अस्पताल जाने की क्या जरूर दे हर गली में हर मोहले में मोहला क्लिनिक खोल दिये ऐसे ही 36 गड़ के हर गाओं के अंदर हर महले के अंदर महला क्लिनिक खोलेंगे और जितने बड़े सरकारी एस्पटाल है उन सारे सरकारी एस्पटालों को शानदार बनाएंगे और सबका इलाज सबका इलाज मुफ्त होगा इलाज भी, टेस्ट भी, दवाईयां भी, सब कुछ मुफ्त होगा चौथी गारंटी, रोजगार की गारंटी दिल्ली में हमने लगबग दो लाख सरकारी नौकरियां दी और बारा लाख प्राइवेट नौकरियां दी हैं दिल्ली में पंजाब में अभी मान साब ने बताया 30,000 से जादा सरकारी नौकरियां दे चुके हैं पिछले डेड़ साल में और अभी 3,000,000 के करीब प्राइवेट नौकरियां तयार हो रही हैं पंजाब के अंदर नौकरी देनी आती हैं हमें हमारी मन्शा है नौकरी देने की तो आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा देंगे आपके बच्चों के लिए नौकरी का इंतजाम करेंगे रोजगार का इंतजाम करेंगे इस बात की गारंटी दे के जा रहा हूं कोई दूसरी पार्टी आपको ये गारंटी नहीं देगी कोई पार्टी आपके घर की बात ही नहीं करेगी आपके बच्चों की बात ही नहीं करेगी तो हर बेरोजगार व्यक्ति के लिए रोजगार का इंतजाम करेंगे और जब तक रोजगार नहीं मिलता तब तक तीन हजार रुपए महीना हर बेरोजगार को बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा और जितनी सरकारी नौकरियां होती है सरकारी नौकरियों में बिना पैसे दिये मिलती है सरकारी नौकरी बिना सिफारिश के मिलती है अब मिलेगी रिश्वत भी नहीं देनी पड़ेगी सिफारिश भी नहीं करनी पड़ेगी पंजाब में 30,000 सरकारी नौकरियां दी हैं कोई पेपर लीक नहीं हुए कोई सिफारिश नहीं चली कोई रिश्वत नहीं चली मेरिट के अधार पे 30,000 बच्चों को नौकरियां दी हैं ऐसी 36 गड़ में भी होगा महिलाओं के लिए गारंटी मैं सुनता हूं बड़ी बड़ी पार्टी हैं बड़े बड़े नेता के महिला सशक्तिकरन महिला सशक्तिकरन बड़े भाशन देके जाते हैं असली सशक्तिकरन तो तब होगा जब जेब में पैसे होंगे ने तो सारी सशक्तिकरन की बाते फरजी हैं जेब में पैसे होंगे तब ही तो सशक्तिकरन होगा 18 साल से उपर की हर महीला को हर महीने 1000-1000 रुपे उसकी जेब में डाले जाएंगे बहुत महीला हैं, बहुत बेटियों को मैं जानता हूँ स्कूल से पास आउट होती हैं कॉलेज में डिमिशन मिल गया, कॉलेज बहुत दूर है, जा नहीं सकती और उनकी पढ़ाई छुड़ जाती है अपने समाज में ऐसे हैं ना घर में एक बेटा और एक बेटी और बेटी की पढ़ाई छुड़वा लेते हैं, पैसें नी हो तो बेटे को पढ़ाते हैं ऐसे बहुत सारे बच्चीयों की पढ़ाई चालू रहेगी बहुत सारे लोगों को जानता हूँ पैसे की वज़े से अपने बच्चों को ठीक से खाना नहीं खिला पाते हजार रुपे महीना कम नहीं होता बहुत होता हजार रुपे महीने से महिलाओं को बहुत फायदा होगा उसके बाद है तीर थ्यात्रा की गारंटी जैसा भी मान साथ ने बताया अभी अभी पिछले हफ मैं एक ट्रेन शुरू करें दिल्ली से हम बुजुर्गों को तीर थे आत्रा के लिए बेजते हैं 12 स्थान हैं द्वारकाजी रामेश्वरम शीरडी बाबा अयोध्या हरद्वार रिशिकेश इस तरह से करके 12 स्थान हैं कोई आदमी कोई भी एक स्थान उसमें से चूज कर ले उसकी फिर ट्रेन जाती है आपका आना जाना खाना पीना रहना सब कुछ फ्री एर कंडिशन ट्रेन में लेके जाते हैं एसी ओटल में रुकु आते हैं आपको घर से लेने आपके बस आती है स्टेशन लेके जाती है ट्रेन में बिठाते हैं वहां रुकु आते हैं वहां से भी बस का इंतजाम है आपको अपनी जेब से एक नया पैसा खर्च नहीं करना अभी तक दिल्ली में मैं 73,000 लोगों को 33,000 करा चुका हूँ आप मौका देंगे तो 36 गड़ के बुजर्गों को भी 33,000 कराएंगे भरष्टा चार मुक्त 36 गड़ पहले दिल्ली में बहुत बरष्टा चार था पंजाब में बहुत बरष्टा चार था हम जो इतनी सारे वादे करते हैं बिजली फ्री कर देंगे, स्कूल खोल देंगे, अस्पिताल खोल देंगे इलाज मुफ्त कर देंगे बच्चों को शेख पैसा कहां से आएगा पैसा यहीं से आएगा इतना करप्षन है इतना करप्षन है मैं बता नहीं सकता जब मैं सरकार में नहीं था मेरे को यहीं लगता था कि यार लेकिन सरकार में आने के बाद मैंने देखा कि पैसे की कमी नहीं है नियत की कमी है इन लोगों जो बहुत है पैसा तो भष्टाचार खतम करेंगे खुब पैसा आएगा और दूसरा आप जब अपना काम कराने जाते हो तैसीलदार के पास पटवारी के पास बिना पैसे के काम होता है नहीं होता ना अब ऐसा सिस्टम बनाएंगे आपको अपन पंजाब में करने जा रहे हैं हमने फोन नंबर दे दिया दिली में 1076 नंबर है उस पर फोन करो बोलो जी मेर को जाती परमान पत्र बनवाना है वहां से अवाज आएगी कितने बज़े आएं आपके घर आपका जाती परमान पत्र बनाने के लिए और फिर दिली सरकार से ने कई दफ्तरों पर ताला लगा दिया अब दफ्तर की जरूरत नहीं अब घर पर काम होते हैं आपके यही 36 गड़ में भी करेंगे शहीदों के सम्मान में जो जो 36 गड़ पुलिस के करमचारी अफसर ड्यूटी पर काम करते हुए शहीद होंगे या 36 गड़ का रहने वाला कोई भी वक्ति फौज में अगर शहीद होगा दिल्ली में पहले उसकी विधुआ को एक सिलाई मशीन दिया करते थे बताओ इससे बड़ी बेज़ती हो सकती है कोई हमने एक करोड की राशी देना चालो किया उन लोगों को 36 गड़ में भी जो जो शहीद होंगे चाहे 36 गड़ पुलिस वाला या 36 गड़ में रहने वाला कोई भी सैनिक फौज में अगर कोई शहीद होगा उसके परिवार को एक करोड मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए नौवी गारंटी बहुत सारे करमचारी कच्चे हैं ठेके पे हैं उन सब को पक्का किया जाएगा मुझे बताया गए आप बहुत धरने पे बैठे रहते हैं विचारे बहुत मांग करते रहते हैं धरना प्रदर्शन करते रहते हैं उन सब को पक्का करेंगे अभी 25,000 से ज़्यादा करमचारी दिल उसमें पंजाब में इन्होंने पक्के किये हैं और आखरी गारंटी किसानों और आदिवासी समाज के लिए लेकिन इस आखरी गारंटी का इंतजार करना पड़ेगा मैं दुबारा हूँगा यह बहुत बड़ी गारंटी है किसानों की और आदिवासी समाज की बहुत बड़ी गारंटी है आज नहीं बोलके जा रहा दुबारा हूँगा सभा करेंगे उसमें इसी के उपर बात करेंगे किसानों के उपर और आदिवासी समाज के उपर तो ये दस गारंटी है केजरीवाल की गारंटी है पक्की गारंटी है दूसरे निताओं की तरह नहीं है